नमस्कार, वंदे मातरम। मैं हूं रोमियो राठौड़ और आप देख रहे हो the voice of Blue City. इस वक्त मैं खड़ा हूं पूनाराम जी बेड के घर पे, जहां कल उनकी पूरे परिवार की हत्या कर दी गई थी बदमाशों ने और पुलिस ने खुलासा करते हुए एक आरोपी को हिरासत में भी ले लिया था। उसके बाद में जानकारी ये भी आई है कि कल शाम तक पुलिस ने उनके पूरे परिवार को पूछताछ के लिए ओसियां थाना लेके गई है और धरना परिवार और जनप्रतिनिधियों की तरफ से दिया जा रहा है। अभी आप देख रहे हो तस्वीर के अंदर मौके पे टेंट लगाया हुआ है और समाज के लोग और जनप्रतिनिधि और परिवार वाले अपनी मांगों को लेकर अड़े हुए हैं और परिवारजनों ने अभी तक शव उठाया नहीं है। उनकी क्या मांगे हैं, क्या कुछ है, जो अभी मैं आपको अवगत कराऊंगा और इनसे बातचीत करके कि क्या कुछ अभी इसमें अपडेट है। और आपको मैं एक तस्वीर दिखा दिखा रहा हूँ जो ये पूनाराम का घर आप देख रहे हो, इससे महज कुछ ही मीटर दूर उसके भतीजे का घर है, जो ये मोबाइल की स्क्रीन के ऊपर आप अभी देख रहे हो। ये ये पीछे आपको घर दिखाई दे रहा है, ये घर है पूनाराम का, ये सॉरी ये पप्पू राम का, जिन्होंने पूनाराम की हत्या की गई थी। हाँ, आरोपी उधर से आया था और आके ये घर पूनाराम जी के घर पे यहाँ आया और यहाँ होते हुए वो चारपाई दिखाई दे रही है। वो चारपाइयों के ऊपर परिवार वाले सो रहे थे और उनके ऊपर ताबड़तोड़ कुल्हाड़ी से वार करके पूरे परिवार को ख़त्म कर दिया था और शवों को घसीटते हुए घर के अंदर लेके गया था और इस झोंपे को आग के हवाले कर दिया ताकि दिखा सके कि शॉर्ट सर्किट या किसी अनहोनी की वजह से घर जल गया था और ये हादसा लगे। फिर पुलिस ने तत्परता दिखाते हुए और अपने पूछताछ में सुबह एक आदमी को डिटेन में गया था पप्पू राम को। फिर पप्पू राम ने पुलिस थाने में वारदात को स्वीकार कर लिया था और उससे बरामद जो कुल्हाड़ी वगैरह जो हत्या में उपयोग में लेने वाले हथियार को भी पुलिस ने बरामद कर लिया था। अब घटना के दूसरे दिन परिवार वाले अपनी मांगों को लेकर अड़े हुए हैं और शव उठाने से इनकार कर दिया है। रात को विधायक दिव्या मदेरणा भी मौके पे थी और पुलिस अधीक्षक धर्मेंद्र सिंह यादव सहित जिला कलेक्टर भी थे। और अभी ये भी जानकारी मिल रही है कि एक बजे के बाद में हनुमान बेनीवाल भी घटनास्थल पे आ सकते हैं। अगर पुलिस और प्रशासन ने इनकी मांगे जो चल रही है उनको लेकर अगर सहमति नहीं बनी तो हनुमान बेनीवाल यहाँ पे आने की पूरी संभावना है।
देखते रहिए the voice of Blue City और लेटेस्ट खबरों की अपडेट के लिए पेज को फॉलो करें।